सीरियल गुम है kisi ke pyaar mein में बहुत बड़ा ट्विस्ट आप सभी को देखने को मिलने वाला है, जहां पर अब सत्या का असली चेहरा सबके सामने आने वाला है। सत्या जो ये शो कर रहा है कि उसको कुछ भी याद नहीं, असल में वही तो है इस पूरे हादसे का मास्टरमाइंड। खैर, इसी बीच Ashwini Tai और bhavani जाने वाले हैं sai के घर। वो bhavani जिसमें हद से ज्यादा अहंकार है, पहली बार sai के आगे हाथ जोड़ने वाली है, sai से रिक्वेस्ट करने वाली है। क्या कुछ होने वाला है, चलिए हम आपको बताएंगे पूरी की पूरी खबर इस रिपोर्ट में। लेकिन अगर नहीं किया है अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन को दबाएं। दोस्तों, सीरियल गुम hai kisi ke pyaar mein में बहुत बड़ा ट्विस्ट आप सभी को देखने को मिलेगा, जहां पर अब बड़ा कदम उठाने वाली है sai। sai virat की सच्चाई को सामने लाने वाली है और ऐसे में sai के आगे हाथ जोड़ने वाली है Ashwini Tai और bhavani। जी हाँ, दोनों पहुंचने वाले हैं sai के घर और sai से रिक्वेस्ट करने वाले हैं क्योंकि पुलिस कस्टडी में अब चला जाएगा virat। virat को पुलिस गिरफ्तार कर लेगी क्योंकि अम्बा ने virat की कंप्लेंट जो कर दी है। ऐसे में जैसे ही virat को पुलिस अरेस्ट करेगी, bhavani और Ashwini Tai दोनों ही परेशान हो जाएंगे और उनको पता है कि अगर ऐसे बुरे समय में उनकी कोई मदद कर सकता है तो वो सिर्फ और सिर्फ sai है। तभी तो दोनों जाकर हाथ जोड़कर sai से पहले तो bhavani माफी मांगेगी और ये कहेगी, मुझे माफ कर दो, मैंने आज तक तुमको बहुत कुछ कहा है, लेकिन हमें पता है कि अगर virat के इस बुरे समय में कोई उसका साथ दे सकता है तो वो सिर्फ तुम हो। virat ऐसा कर ही नहीं सकता। जिसके बाद Ashwini Tai ये बोलेगी sai को कि virat कभी भी किसी की भी जान लेने की कोशिश नहीं करेगा, वो मेरा बेटा है sai, मैं उसको अच्छे से जानती हूँ। जिसके बाद sai दोनों के सामने कसम खाने वाली है और ये बोलने वाली है कि आप दोनों ही बेफिक्र रहिए, मैं सच्चाई की तह तक जाकर रहूंगी और मैं virat की बेगुनाही साबित कर कर रहूंगी, चाहे उसके लिए मुझे कुछ भी क्यों ना करना पड़े। वेल, अब देखना ये होगा कि sai को सच्चाई आखिर कैसे पता चलेगी। क्या कहेंगे आप? हमें कमेंट्स में आप ज़रूर लिख कर बताएं। वीडियो को लाइक और शेयर करना आप ना भूलें।